हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिमा और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मशरूम रेसिपी। क्या आपको पता है मशरूम में प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है? मशरूम में विटामिन डी भी पाया जाता है। मशरूम में विटामिन बी भी पाया जाता है, जो मस्तिष्क और न्यूरोलॉजिकल फंक्शनिंग के लिए महत्वपूर्ण होता है। मशरूम में सेलेनियम भी पाया जाता है, जो आपके शरीर को रोगों से लड़ने में मदद करता है, आपकी इम्यून सिस्टम को मजबूती प्रदान करता है। मशरूम में पोटेशियम भी भरपूर मात्रा में होती है, जो दिल के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण होता है। मशरूम ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है, लेकिन कई मशरूम टॉक्सिक भी हो सकते हैं, इसलिए सही मशरूम की पहचान कर सही तरीके से पकाकर ही खाना चाहिए। तो चलिए प्रोटीन और विटामिन से भरपूर मशरूम रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, ताकि नई नई रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मशरूम को लिया है। मशरूम को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मशरूम को छोटे-छोटे पीस में तोड़ लें और मशरूम से सारे पानी को निचोड़ लें। इसी तरीके से सारे मशरूम से पानी को निचोड़ लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी मशरूम को निचोड़ लिया है। इस मशरूम में पानी बिल्कुल नहीं है। अब मशरूम के लिए मसाला तैयार करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करें। कढ़ाई के गर्म होते ही गैस का फ्लेम मीडियम कर लें और एक चम्मच जीरा डालें। दो बड़े चम्मच धनिया डालें। आठ से दस कलियां लहसुन डालें। दो से तीन मिर्च डालें। चार से पाँच इलायची डालें और चार से पाँच लौंग डालें। अब इन मसालों को दो मिनट के लिए भून लें। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मसालों से कलर चेंज हो चुका है। अब इन मसालों को निकाल लें। अब इन मसालों में एक चम्मच हल्दी पाउडर डालें और साथ में थोड़ा सा पानी मिलाकर मिक्सी में अच्छे से पीस लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला बनकर तैयार है। अब मैंने यहाँ पर दो चम्मच चावल को लिया है। अब इसमें पानी डालकर 10 मिनट के लिए फूलने दें। 10 मिनट बाद चावल को अच्छे से वॉश कर लें और थोड़ा सा पानी मिला के मिक्सी में अच्छे से पीस लें।
यहाँ पर चावल अच्छे से पिसा चुका है। अब कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल को गर्म करें। तेल के गर्म होते ही एक चम्मच जीरा डालें और जीरे का कलर ब्राउन होते ही दो प्याज बारीक कटा हुआ और साथ में मिर्च डालें और प्याज का कलर ब्राउन होने दें। यहाँ पर प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है। अब मशरूम को डालें और कढ़ाई को ढककर मशरूम को 10 मिनट तक पकने दें। 10 मिनट बाद पीसे हुए मसाला को डालें। अब एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालें और अच्छे से मिक्स करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब ढककर 10 मिनट के लिए पकने दें। 10 मिनट बाद मसाले भी भुन चुका है। अब इसमें डेढ़ गिलास पानी डालें और ढककर उबलने दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं उबलने लगा है। अब पीसे हुए चावल को डालें और अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए पकने दें। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं मशरूम की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब इसे निकाल लें और गर्मा-गर्म सर्व करें। अगर आपको आज की ये मशरूम रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नई-नई रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।